हेलो बच्चों, आप सभी बच्चों का DEV CLASSES में स्वागत है। आज हम आपको 2019 का सेट नंबर तीसरा वीएल रसायन विज्ञान का class 10th का बताने जा रहे हैं, ठीक है। अभी तक आपके जो 2020 के पूरे सेट डल चुके हैं और आपका वो सॉरी 2019 के भी दो सेट डाल दिए हैं, ये तीसरा है आपका। फिजिक्स के भी आप 2019 पूरे हो चुके हैं और आप पूरा unsolved पेपर हल जरूर करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को, ताकि सभी बच्चे इस तरह में लाभ उठा सके। ताकि अभी सब आप लोगों के सबके स्कूल बंद हो चुके हैं 15 तारीख तक के लिए, हो सकता है आगे भी संभावना है बंद होने की, इसलिए आप ऑनलाइन तैयारी जारी रखें। आपके लिए हम देखिए इस तरह के भीषण बारिश में भी ऐसे पूरा मैटर तैयार करके देते हैं, इसलिए सभी बच्चे हल ज़रूर करें, ठीक है। चलिए पहला देखते हैं, बहुविकल्पी होता है इसमें। अम्लीय विलयन का पीएच मान क्या है? ये हमने कई बार एक बार और आया था, बताया भी था। अम्लीय विलयन का पीएच मान क्या है? यानी अम्ल होता है 7 से कम, 7 होता है उदासीन और 7 से अधिक होता है क्षार, ठीक है। तो यहाँ पे 7 से कम कहाँ दिए हुए हैं? पहले नंबर में दिया हुआ है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा ये पहला नंबर। 7 से कम क्या होता है? अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है। अगला क्वेश्चन है, सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या है। सल्फ्यूरिक अम्ल में हाइड्रोजन परमाणु की संख्या, तो सल्फ्यूरिक अम्ल का जानते हो सूत्र क्या होता है? एच टू एस ओ फोर। क्या होता है? H two S O four, ये आपका है सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र। तो इसमें क्या किसकी संख्या पूछ रहा है? हाइड्रोजन परमाणु की। हाइड्रोजन कितने हैं? 2। तो इसका राइट आंसर कितना होगा? 2, ना कि 1 होगा, ना ही 3 होता और ना ही 0 होता, ठीक है। तो सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र पता होना चाहिए, अपने आप हाइड्रोजन परमाणु की संख्या ज्ञात हो जाएगी। अगला है यूरेनियम क्या है? यूरेनियम मतलब धातु है, रेडियोएक्टिव तत्व है, और ये आपके ऑप्शन दिए हुए हैं। तो यूरेनियम है, क्षार धातु है, अधातु है, रेडियोएक्टिव तत्व है, गैस है। तो यूरेनियम आपका ना तो क्षार धातु है और ना ही ये कोई गैस है, ना ही अधातु है, ये एक रेडियो एक्टिव तत्व है। यूरेनियम आपका क्या है? रे-, यूरेनियम, रेडियम, ये आपके क्या होते हैं? रेडियो एक्टिव तत्व। अगला क्वेश्चन छठवां नंबर है। छठवां नंबर इसमें पूछा गया है निम्नलिखित यौगिकों की संरचनात्मक सूत्र लिखिए, यानी प्रोपेन टू ऑल या प्रोपेनॉल इसे भी कह सकते हैं। तो प्रोपेन टू ऑल और टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक अम्ल की संरचना बनाना है। हमने संघनित संरचना और खुली संरचना दो प्रकार की बनाई है, तो इसमें से दोनों राइट हैं, चाहे आप ये संघनित संरचना बना सकते हैं या तो फिर खुली संरचना बना सकते हैं। खुली संरचना का मतलब होता है कि ये चारों तरफ आप हाइड्रोजन दर्शा सकते हैं, और संघनित संरचना का मतलब होता है कि जैसे कि ये थ्री सी एच थ्री है, सॉरी ये इस सी में कितने कार्बन लगे हुए हैं? 3 कार्बन, वो इस कार्बन में 3 हाइड्रोजन लगे हुए हैं, इसलिए आप इसको सी एच थ्री, फिर दूसरे नंबर में सी लिखा है और एच लिखा है, ठीक है। तो वहाँ पे ऐसे एकल बॉन्ड लगा करके सी एच और नीचे की तरफ उसमें अगर समूह जुड़ा हुआ है तो वो आपको अलग से जोड़ना पड़ेगा। लास्ट में है तो कोई बात नहीं, अगर वहाँ पे टू थ्री कुछ कह रहा है तो वहाँ पे आपको बीच में लगाना पड़ेगा। यहाँ पे प्रोपेन टू ऑल कह रहा है ना, तो हमें दूसरे नंबर में यहाँ क्या कर देना है, ओ एच जोड़ देना। फिर एकल बॉन्ड लगा करके क्या है, सी एच थ्री, तो फिर आप सी एच थ्री, इस तरह से आप संघनित संरचना भी बना सकते हैं, ठीक है। और अगर खुली संरचना बनाना तो आप खुली संरचना बना सकते हैं। और दूसरा नंबर इसमें पूछ रहा है टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक अम्ल। टू हाइड्रोक्सी का होता है ओ एच समूह होता है, क्या होता है, ओ एच, हाइड्रोक्साइड या हाइड्रोक्सी या अल्कोहल, तीनों चीज़ का ओ एच ही होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हाइड्रोक्सी, टू हाइड्रोक्सी यानी दूसरे नंबर में आपको हाइड्रोक्सी लगाना है। और सबसे पहले क्या कह रहा है, प्रोपेनोइक अम्ल यानी कार्बोक्सिलिक समूह में ओइक लगता है ना, आप बताया भी आईपीएससी नाम बताते समय कई बार भी मिला है। तो ये आपका क्या दिया हुआ है, प्रोपेनोइक, नोइक में हमारा O sorry just one minute, oic में आपका समूह होता है सी डबल ओ एच, ठीक है। तो ये हमने आपका सी डबल ओ एच लगा दिया और इसके बाद ये C H C H three, ये तीन कार्बन वाला कह रहा है तो तीन कार्बन आपके हो गए। इसमें गिनती करते हैं तो इधर से करते हैं one two three, one two three हो गए। तो किसने कितने नंबर में कह रहा है, टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक अम्ल, टू हाइड्रोक्सी, तो एक दो, टू हाइड्रोक्सी कह रहा है तो हमने दूसरे नंबर में हाइड्रोक्सी समूह लगा दिया, तो आपका क्या ये बन गया टू हाइड्रोक्सी प्रोपेनोइक अम्ल। आशा करते हैं कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। कैलामाइन से जिंक का निष्कर्षण कैसे करते हैं, रासायनिक समीकरण भी दीजिए। जिंक कैलामाइन का निस्तापन करने से जिंक ऑक्साइड बनता है, यानी जिंक कैलामाइन का जब निस्तापन करते हैं, इसमें निस्तापन भर्जन दोनों क्रिया होती है, तो जिंक कैलामाइन को जब निस्तापन करते हैं तो जिंक ऑक्साइड बनता है। तो जिंक कैलामाइन होता है, ये Z N C O three को ही जिंक कैलामाइन करते हैं, ताप करते हैं या गर्म करते हैं तो बनेगा Z N O plus C O two carbon dioxide gas निकलेगी। इसके बाद जब इसका अपचयन होगा तो इसमें I S का और कोक के गोले प्लस कोक मिलेंगे, तो फिर वो छोटे छोटे गोले के रूप में क्या हो जाएगा, परिवर्तित हो जाएगा। छोटे छोटे गोले के रूप में ऐसे ऐसे उसमें भट्टी के परावर्तनी भट्टी में इसका होता है निष्कर्षण, तो छोटे छोटे गोले के रूप में नीचे जमा हो जाती हैं। फिर इसके बाद जब जिंक को ऑक्सीजन के साथ, नवजात ऑक्सीजन के साथ क्रिया कराएंगे तो फिर वो नीचे जा कर के अंठानवे से छियानवे प्रतिशत तक शुद्ध जिंक अलग हो जाता है और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस अलग हो जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न है इसमें, आशा कर रहे हैं कि आपको सभी को समझ में आ रहा होगा। बहुत बच्चे कम है, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा।
यस, ओके, और शेयर करें। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आधुनिक आवर्त नियम क्या है? ये बहुत बार पूछा गया आपने, पीछे भी बताया कई बार, फिर से बताएंगे। आधुनिक आवर्त नियम क्या है और लिथियम तथा मैग्नीशियम को उदाहरण दो करके विकर्ण संबंध समझाइए। यानी लिथियम और मैग्नीशियम में विकर्ण संबंध क्या होता है? विकर्ण संबंध आपने पढ़ा होगा पांचवें चैप्टर में है कि विकर्ण संबंध की परिभाषा उसमें लिथियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम और बेरिलियम से होता है। तो ये कैसे होता है? तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुणधर्म के उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं। आधुनिक आवर्त नियम कहते हैं। आधुनिक आवर्त नियम में क्या है? सिंपल सी परिभाषा इसके, तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण के, रासायनिक गुणधर्म उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं। किसके? उनके परमाणु क्रमांकों के आवर्ती फलन होते हैं। अगला है लिथियम तथा मैग्नीशियम के विकर्ण संबंध। क्या करना है? अब यहाँ पे लिथियम और मैग्नीशियम का आपका विकर्ण संबंध पूछ रहा था, तो लिथियम और मैग्नीशियम में विकर्ण संबंध देखेंगे। लिथियम और मैग्नीशियम के साथ विकर्ण संबंध रखता है। लिथियम मैग्नीशियम के साथ क्या रखता है? विकर्ण संबंध आपस में रखता है। लिथियम फर्स्ट ए का तत्व है और मैग्नीशियम आपका सेकंड ए का तत्व है। तो इस प्रकार से जो ये चिन्ह बनाया हुआ है ये विकर्ण संबंध का ही आपस में क्या बनाते हैं? विकर्ण संबंध है। लिथियम फर्स्ट ए का तत्व है और मैग्नीशियम सेकंड ए का तत्व है। ठीक है, आगे देखते हैं इसमें विकर्ण संबंध बनाते हैं तो क्यों बनाते हैं, इसका गुण क्या है इसमें। ठीक है, तो इसमें विकर्ण संबंध प्रदर्शित करने के आपस में गुण क्या है, समानता क्या है दोनों में। जब दोनों में आपस में समान गुण होते हैं तभी आपस में ये विकर्ण संबंध प्रदर्शित कर पाते हैं। जब कोई भी दो तत्व विकर्ण संबंध प्रदर्शित करते हैं तो उनमें आपस में गुण समान होते हैं। ठीक है, तो इसमें समानता के गुण के कारण क्या है? इनका परमाणु आकार लगभग समान है। इनका जो परमाणुओं का आकार है वो भी लगभग क्या है, समान है। इनकी वैद्युत ऋणात्मकता भी लगभग समान है और इनके कार्बोनेट ताप द्वारा समान रूप से अपघटित होते हैं। जैसे कि आपने नीचे कार्बोनेट तापमान का मतलब होता है, ये नीचे जैसे कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया कराई है तो दोनों सेम सेम है, इसलिए ये आपस में क्या है, इनके गुण समान है। देखिए L I C O three यानी लिथियम कार्बोनेट को जब गर्म किया है तो लिथियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड बना। इसी प्रकार से मैग्नीशियम कार्बोनेट को जब गर्म किया है तो magnesium oxide plus carbon dioxide आपका बना है। जो बच्चे नए हों वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें ताकि सभी बच्चे इस वीडियो का लाभ उठा सकें। ठीक है, क्योंकि आपके स्कूल कॉलेज वैसे बंद चल रहे हैं, अभी संभावना ही है बंद होने की, तो इसलिए ऑनलाइन अपनी स्टडी जारी रखें।
अगला नंबर इसमें बेकिंग सोडा बनाने की दो विधियाँ तथा रासायनिक समीकरण लिखिए, यानी बेकिंग सोडा बनाने की दो विधियाँ लिखना है और उसी का रासायनिक समीकरण देते हुए विधियाँ लिखना है, यानी कि विधियाँ लिख दिए समीकरण नहीं लिखना, ठीक है। तो बेकिंग सोडा बनाने की विधि, इसी को मीठा सोडा या खाने वाला सोडा भी कहते हैं। चलिए देख लेते हैं। N A C O three, ये सोडियम बाइकार्बोनेट को सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्रवाहित करके बनाया जाता है। यानी जब सोडियम बाइकार्बोनेट को सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन में, जलीय सोडियम, अब ये इसी से पूरा आपका समीकरण बनता है। सोडियम कार्बोनेट का सूत्र होता है N A two C O three, जलीय विलयन मतलब जल एच टू ओ में क्या कौन सी गैस प्रवाहित करते हैं, सी ओ टू, तो मैं सी ओ टू गैस प्रवाहित करते हैं तो क्या बनता है आपका बेकिंग सोडा। तो आप आगे बेकिंग सोडा का सूत्र लिख दीजिए और दोनों की बैलेंस ही पूरी कर दीजिए। यहाँ पे सबसे पहले सोडियम कितने हैं, दो, तो यहाँ एक सोडियम था। इसके बाद एच टू कितने हैं, दो, यहाँ एक है। सी ओ थ्री कितने हैं इधर, क्योंकि सी ओ थ्री एक ये हुआ और ये इसमें जोड़ देंगे तो सी ओ थ्री भी दो हो गए, इसलिए आगे टू लगा देंगे तो सारी संख्या सॉल्व हो जाती है, ठीक है। आशा करते हैं कि आपको ये सारा समीकरण समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं आ रहा है कोई बात समझ में तो आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं, हम अगले वीडियो में समझाएंगे। चलिए देखिए दूसरी विधि है इसकी क्या है, ये तो हो गई नॉर्मल विधि, ज़्यादातर यूज होती है। दूसरी है बेकिंग सोडा बनाने के लिए सोडियम क्लोराइड के विलयन में C O two gas, baking soda बनाने के लिए एन ए सी एल के विलयन में सी ओ टू गैस तथा एन एच थ्री को प्रवाहित करके बनाया जाता है। एन ए सी एल के विलयन में, यानी एन ए सी एल के विलयन मतलब जल में सी ओ टू और एन एच थ्री प्रवाहित करते हैं तो क्या बनेगा, N H four C L plus N H C O three. तो इसमें क्या करेंगे देखेंगे पहले, एन ए सॉरी यहाँ पे एन एच थ्री है, एक इससे हाइड्रोजन ले लेंगे तो फोर हो जाएगा, तो एन एच फोर और एक ई सी एल है तो यहाँ N H four C L, ये बन गया अमोनियम क्लोराइड। आपका ये है अमोनियम क्लोराइड प्लस फिर क्या बच रहा है आपका ये एन ए, एन ए रख दिया और एक हाइड्रोजन बचा क्योंकि एक इसको दे दिया था तो एक हाइड्रोजन हो गया, और C O three, C O two है आपका यहाँ, इससे एक ऑक्सीजन ले लेगा तो हो जाएगा सी ओ थ्री और ये आ गया आपका सी ओ थ्री। तो ये आपकी रही आपका दूसरी विधि बेकिंग सोडा बनाने की, यानी नमक जल कार्बन डाइऑक्साइड में अमोनिया गैस प्रवाहित करने पर क्या बनता है, बेकिंग सोडा बनाया जाता है आपका। जो खाने वाला सोडा है घर में सभी लोग यूज करते हैं स्पंजी बनाने के लिए और कई बार चीज़ें जल्दी थोड़ा पकाने के लिए भी काम करता है ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गा नंबर है, गा नंबर में पहला नंबर है, दूसरा नंबर है। गा के अंतर्गत दो प्रश्न पूछे गए हैं, पहला और दूसरा। पहला है क्रियात्मक समूह को समझाइए। क्रियात्मक समूह क्या है इसको समझाइए। कार्बनिक यौगिकों में उपस्थित वे परमाणु या परमाणुओं के समूह, यानी कार्बनिक यौगिक जो होते हैं, कार्बनिक यौगिकों में उपस्थित वे परमाणु कार्बनिक यौगिकों में उपस्थित वे परमाणु या परमाणुओं के समूह जो उनकी क्रियाओं को मुख्य रूप से निर्धारित करते हैं, वो क्या कहलाते हैं? क्रियात्मक समूह कहलाते हैं। जो उनको क्रियाओं को निर्धारित करते हैं वो क्रियात्मक समूह कहलाते हैं। जैसे कि एथिल अल्कोहल का अगर हम सूत्र लिखें, यहाँ पे अल्कोहल बस लिखा है, तो अल्कोहल में ओ एच क्या है आपका क्रियात्मक समूह है, और एल्डिहाइड का क्रियात्मक समूह क्या है? सी एच ओ है। ये क्या है? अल्कोहल का ओ एच और एल्डिहाइड का सी एच ओ क्या है? ये क्रियात्मक समूह हैं। अगला क्वेश्चन है, कॉपर के एक अयस्क का नाम तथा सूत्र लिखिए। यानी कॉपर के एक अयस्क का नाम और सूत्र लिखना है। कॉपर का एक, कॉपर का एक अयस्क है सल्फाइड अयस्क। क्या है? सल्फाइड अयस्क, और इसका नाम सूत्र इसके अंतर्गत आता है सॉरी कॉपर ग्लांस। क्या आता है? कॉपर ग्लांस, कॉपर ग्लांस और कॉपर पायराइट। तो कॉपर ग्लांस का सूत्र होगा सी यू टू एस और कॉपर पायराइट का होगा C U F E S two. ये आपका कॉपर पायराइट का सूत्र है, ये आपका कॉपर ग्लांस का सूत्र है। ये सल्फाइड अयस्क के अंतर्गत दोनों चीजें आते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, शेयर करें भाई, बहुत बच्चे कम है अभी। आपको इस तरह की बारिश में भी वीडियो मिल रहा है और ज़्यादा से ज़्यादा हल करें और शेयर भी करें। बच्चे जो नए हों वो सब्सक्राइब करें। इस तरह के मौसम में भी हम पूरा मैटर तैयार करके आपको ऑनलाइन देते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। क्वेश्चन नंबर आठवां लास्ट क्वेश्चन है इसका। निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। देखिए कौन कौन सी, सजातीय श्रेणी, साबुनीकरण, कार्बन की चतुर्संयोजकता। कई बार सजातीय श्रेणी तो मुझे लग रहा है लगभग हर सेट में पूछा गया है। सजातीय श्रेणी, साबुनीकरण भी अभी पिछले सेट में भी बताया, और कार्बन की चतुर्संयोजकता। लेकिन फिर भी अभी हम आपको ये बताएंगे, लेकिन इसके पहले आप ये अथवा में जो प्रश्न पूछ रहा है वो वाला देख लीजिए। ये तीनों अभी हम आपको बताएंगे बाद में, ठीक है। पहले ये देख लीजिए क्या होता है जबकि रिएक्शन जो पूछे हुए इसी के अथवे में दिए होती है। कितना सरल है, इसमें से सात नंबर में प्रश्न दिया हुआ है। तीन इतनी बड़ी बड़ी परिभाषाएं हैं, ठीक है, तो छोटी है थोड़ी, लेकिन इनमें से लिखने वाली हैं काफ़ी, और उसी में अथवा में सात नंबर में पूरी आपको अभिक्रिया दे दिया है। अगर इसीलिए कहते हैं अभिक्रिया में ज़्यादा ध्यान दें। अगर आ गई सात नंबर की पूरी अभिक्रिया दी है, लीजिए आप हल कर दीजिए, ज़्यादा टाइम नहीं लगना, मुश्किल से दस मिनट भी नहीं लग रहा है ये अभिक्रिया हल करने में, और कम से कम पंद्रह या बीस मिनट आपको तीनों परिभाषाएं लिखने में टाइम लग जाएगा। इसलिए इस टाइम की बचत के लिए अभिक्रियाएं भी सीखें, ताकि उसमें अगर एग्जाम में आती हैं तो अथवा वाला ही अगर टिप्पणी पूछ रहा है इसमें अभिक्रियाओं में तो वही करें।
चलिए देखते हैं इसमें मेथेन का दहन कराया जाता है। किसका? मेथेन का, यानी मेथेन का सूत्र होता है सी एच फोर और दहन का मतलब होता है टू ओ टू ऑक्सीजन के साथ दहन कराएंगे तो क्या बनेगा? C O two plus two H two O. सबसे पहले इसके लिए हमको सूत्र याद होना चाहिए। हम बार बार हर अभिक्रिया में सूत्र बताते हैं, इसलिए आप सूत्र जरूर नोट करते जाएं। मेथेन का होता है सी एच फोर और दहन का मतलब होता है दहन कराया जाता है कार्बन वो सॉरी ऑक्सीजन के साथ, तो ओ टू ये हल करने के लिए हमने टू ओ टू लगाया तो आगे बनेगा C O two plus two H two O. दूसरा नंबर है एथिल एल्कोहल को एसिटिक अम्ल से अभिक्रिया कराया जाता है। क्या है? एथिल एल्कोहल को एसिटिक अम्ल से अभिक्रिया कराया जाता है। एथिल एल्कोहल का सूत्र क्या होता है? C two H five O H plus acetic अम्ल का होता है C H three C double O H. जब एथिल एल्कोहल को कार उसको एथिल एल्कोहल को एसिटिक अम्ल से अभिक्रिया कराएंगे तो क्या बनेगा? एथिल एसीटेट। क्या बनेगा? एथिल एसीटेट बनता है, या फिर इसी को एस्टर भी बोलते हैं। ठीक है, ये एस्टरीकरण की क्रिया है, या तो फिर इसी को एस्टर भी बोलते हैं। तो बनेगा C H three C D double O, इसको ले लेंगे और सी टू एच फाइव आपका क्या बनेगा? C H three C double O और सी टू एच फाइव, इसका नाम इधर से करते हैं तो ये बनेगा एथिल एसीटेट। और क्या बचा? एक हाइड्रोजन ये, एक हाइड्रोजन ये और ऑक्सीजन, तो बनेगा आगे एच टू ओ। ये आपकी दूसरी अभिक्रिया रही। तीसरी है इसमें एथेनॉइक अम्ल सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया करता है। एथेनॉइक अम्ल जब सोडियम हाइड्रोक्साइड से क्रिया करेगा, ये एसिटिक अम्ल ही आपका साधा, एसिटिक अम्ल साधारण नाम है, इसी का आईयूपीएसी नाम ही एथेनॉइक अम्ल है। तो एथेनॉइक अम्ल किससे क्रिया करता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया करता है। C H three C double O H acetic अम्ल यानी एथेनॉइक अम्ल है, और किससे करता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड का सूत्र होता है एन ए ओ एच। जब ये करेंगे रिएक्शन तो बनेगा sodium acetate C H three C double O और फिर लेंगे N A C H three C double O N A और प्लस क्या बचा आपका? एक हाइड्रोजन ये और एक ये और ये बीच में ओ बचा, तो आपका क्या बनेगा? जल बनेगा। अगला है एथेनॉल को सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म किया जाता है। यहाँ पे साथ का मतलब एथेनॉल के साथ नहीं करता, वो उसकी उपस्थिति दर्शाता है। यही कंफ्यूजन वाली बात है। साथ का मतलब प्लस लगा के अगर आप एच टू फोर लगाएंगे तो वो गलत हो जाएगा। एथेनॉल को सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ गर्म किया जाता है, यानी उसकी उपस्थिति दर्शाना है तो सी टू एच फाइव ऊपर इसको सांद्र एच टू फोर लिख देंगे और आगे क्या बनेगा? इससे एथिलीन बनेगा C two H four C two H four, यहाँ पे एक हाइड्रोजन बचेगा तो आगे बन जाएगा प्लस एच टू ओ। ठीक है, इसका जल बनेगा। ये आपकी रिएक्शन रही, कितनी सरल रही, तुरंत बन गई हैं। अब टिप्पणियां देखिए, उनमें टिप्पणी क्या क्या पूछ रहा था, साबुनीकरण और सजातीय श्रेणी और चतुर्संयोजकता। देखिए कार्बन की चतुर्संयोजकता क्या है, कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना है? चतुष्फल की प्रकृति एक बार और पूछा था। कार्बन का चतुर्संयोजकता आपको देखना है। कार्बन का परमाणु क्रमांक छः है। परमाणु क्रमांक कितना होता है इसका? छः, सिक्स। तथा इसके बाहरी कक्ष में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। इसके जितने बाहरी कक्ष में इलेक्ट्रॉन होते हैं उतनी ही संयोजकता होती है। बाहरी कक्ष में चार इलेक्ट्रॉन है तथा इसकी संयोजकता चार है। हेनरी ने क्या कहा? हेनरी नामक वैज्ञानिक ने कहा कि मीथेन के चारों हाइड्रोजन परमाणुओं के बारी बारी से नाइट्रो मूलक द्वारा प्रतिस्थापित करके नाइट्रोमेथेन के चार नमूने प्राप्त किए। यानी चार हाइड्रोजन बारी बारी से नाइट्रो मूलक के द्वारा प्रतिस्थापित करके क्या बनाया उन्होंने? नाइट्रोमेथेन के चार नमूने बनाए और चारों नमूने सभी प्रकार से समान थे। अतः कार्बन की चारों संयोजकताएं क्या थी? समान थी। नाइट्रोमेथेन में चार चार का हाइड्रोजन रखे जिसमें कार्बन की चारों संयोजकताएं क्या हुई? समान हुई, जिसके लिए इसे कार्बन की चतुर्संयोजकता कहते हैं। अगला इसने इसी में वांटहाफ ने क्या कहा, नीचे देखेंगे। वांटहाफ ने बताया कि कार्बन परमाणु को चारों एक ही तल में रखा, वो सॉरी चारों को एक ही तल में ना रख करके, मतलब कि यहाँ पे ऐसी संरचना नहीं बनाया कि चलो यहीं चारों हाइड्रोजन इसे लगा दिया, नहीं, चारों तरफ हाइड्रोजन लगाया। तो क्या कह रहा है कि वांटहाफ ने बताया कि कार्बन परमाणु को चारों एक तल में ना रख करके अंतरिक्ष में इस प्रकार व्यवस्थित रहती हैं कि समचतुष्फल के शीर्षों की ओर प्रसारित होती है और कार्बन की दो संयोजकताओं के बीच कितना बनता है? 109 डिग्री 28 मिनट का कोण बनता है। कितना? 109 डिग्री 28 मिनट का कोण दो कार्बन परमाणुओं के बीच बनता है। अभी आपको चित्र दिखा रहे हैं, ये बना यहाँ पे एक ये वन मिनट, कार्बन की दो संयोजकताओं के बीच, सॉरी भाई हम सोच रहे थे कार्बन दो परमाणु कहाँ से आ गए, कार्बन की दो संयोजकताओं के बीच आपको 109 डिग्री 28 मिनट का बचेगा। सी बनाया, एक हाइड्रोजन ऊपर, एक इधर, एक इधर, एक नीचे, ये इधर इधर हो गया। तो इसके बाद यहाँ पे दो, ये यहाँ से आपकी वन मिनट, ये यहाँ से आपकी ये दो, दो संयोजकता है, इसके बीच में 109 डिग्री 28 मिनट का आपका कोण बनता है। ये आपका कार्बन के चतुर्संयोजकता की संरचना है, ठीक है। अगली टिप्पणी देखिए, इसमें क्या है? सजातीय श्रेणी। सजातीय श्रेणी क्या है? समान क्रियात्मक समूह वाले यौगिकों को जब उनके बढ़ते या घटते हुए अणुभार के क्रम में रखा जाता है तो प्राप्त श्रेणी को सजातीय श्रेणी कहते हैं। यानी समान क्रियात्मक समूह या कोई क्रियात्मक समूह लगा हो या तो फिर ऐसे ही बिना क्रियात्मक बिना क्रियात्मक समूह के समान श्रेणी अगर एक को, कोई भी नंबरिंग करते हैं ऊपर से या नीचे, नीचे से ऊपर उल्टी करते हैं तब भी एक श्रेणी प्राप्त होती है। उसी श्रेणी को क्या कहते हैं?
सजातीय श्रेणी कहते हैं। जैसे कि समान क्रियात्मक समूह वाले यौगिकों जब उनके बढ़ते या घटते हुए अणुभार के क्रम में रखा जाता है तो प्राप्त श्रेणी सजातीय श्रेणी कहलाती है। यानी उसमें एक श्रेणी प्राप्त होती है जिसे क्या कहते हैं? सजातीय श्रेणी। दो क्रमागत सदस्यों के बीच में कितने का अंतर होता है? इसमें सी एच टू का अंतर होता है। जैसे कि C H four, methane, ethane, propane, butane, N N के सदस्य आ रहे हैं तो लगातार एक श्रेणी प्राप्त हो रही है। सी एच फोर में एक कार्बन चार हाइड्रोजन है। इसके बाद एथेन में दो हाइड्रोजन और छह कार्बन आपके आ जाते हैं, मतलब एक कार्बन और दो हाइड्रोजन और जुड़ जाते हैं। इसी प्रकार से इसकी श्रेणी लगातार बनती रहती है, जिसे क्या कहते हैं? सजातीय श्रेणी। लास्ट एक और हेडिंग है आपकी, साबुनीकरण पर टिप्पणी कह रहा था, देख लेते हैं साबुनीकरण। साबुनीकरण देख लीजिए। उच्च वसीय अम्लों को, उच्च वसीय अम्लों के सोडियम एवं पोटेशियम लवण साबुन कहलाते हैं। यानी उच्च वसीय अम्लों के सोडियम और जो पोटेशियम लवण होते हैं वो क्या कहलाते हैं? साबुन। और साबुन आपके मृदु जल के साथ अधिक और कठोर जल के साथ कम झाग उत्पन्न करते हैं। साबुन वसाओं को सोडियम हाइड्रोक्साइड अथवा या तो सोडियम पोटास सोडियम हाइड्रोक्साइड अथवा कास्टिक पोटाश या कास्टिक सोडा या पोटासियम हाइड्रोक्साइड के साथ गर्म करने पर बनता है। साबुन बनाने की क्रिया को क्या कहते हैं? साबुनीकरण। यही साबुन बनाने की पूरी जो प्रक्रिया है आपकी, इसी को साबुनीकरण कहते हैं। इसका सूत्र होता है C two sorry C H two C double O और यहाँ पे कई बार हमने एक जगह आर भी बताया था, आर का मतलब होता है एल के, तो यहाँ पे होगा सी सत्रह एच पैंतीस। दूसरी बार अगर लिखेंगे C H C double O C सत्रह एच पैंतीस, C H two C double O C सत्रह एच पैंतीस, तीनों में एन एच से क्रिया करता है तो क्या बनेगा? C H two O H, C H O H और C H two O H. आपके ये ग्लिसरॉल उत्पाद बनता है। ये किसका सूत्र है? ग्लिसरॉल का है। दूसरा है इसमें जब ये लास्ट में क्या बनता है? साबुन बनता है। ये आपका साबुन का सूत्र है सी सत्रह एच पैंतीस, ये आपका है साबुन, और इसको बोलते हैं सोडियम स्टीयरेट, नाम लिख सकते हैं, इसको बोलते हैं साबुन। और इसको भी इसका रासायनिक नाम होता है सोडियम स्टीयरेट। चलिए सभी बच्चे शेयर ज़रूर करें। देखिए ऐसे मौसम में भी हम आपके लिए वीडियो कंप्लीट कर रहे हैं और आपका ये मैटर बना करके आपको आप तक पहुंचा रहे हैं, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें, सभी बच्चों को, जो नए बच्चे हों वो लाइव वो सर सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें और बेल आइकन की बटन दबाना ना भूलें, ताकि जैसे ही आपको ये वीडियो बने लाइव हो आपको तुरंत मिल जाए, ठीक है। चलिए ये आज का आपका वीडियो अभी ये यहीं समाप्त होता है। अब अगले नम, नंबर में मिलेंगे, तीन आपके हो गए, चौथा नंबर आपको देंगे अभी। धन्यवाद।